Hello everyone, the question says Sam used to walk to school every morning and it takes him 20 minutes. Okay, तो हम इसको एक बार जैसा क्वेश्चन की लैंग्वेज बोलती जाती है हम उसको करते जाते हैं, तो इसका सॉल्यूशन हम लिख लेते हैं कि डेफिनेट सी बात है कि यहाँ पर होम और स्कूल की बात हो रही है, यहाँ पर आपका एक होम होगा और यहाँ पर स्कूल होगा। ओके, नाउ यहाँ से सैम जो है एक बच्चा निकलता है स्कूल के लिए और उसको बोला जाता है कि सैम जो है उसको जनरली यूजुअली टेक उसको 20 मिनट लगते हैं घर स्कूल पहुँचने के लिए। तो अगर मान लीजिए इसकी तो कुछ डिस्टेंस होगी एल, तो हम इसकी एल डिस्टेंस मान लेते हैं और ये जो एल डिस्टेंस पहुँचने में उसको टाइम लगता है कितना, 20 मिनट। तो एक इक्वेशन हम यहाँ से बना सकते हैं, डिस्टेंस बराबर speed into time. Let's assume इसकी स्पीड वी है, तो स्पीड इनटू टाइम 20 मिनट्स। अब देखिए ये डेटा तो हमने बना लिया, देखते हैं इसका क्या यूज आएगा। लेट्स सी, क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं। Once on his way, he realized that he had forgotten his homework notebook at home. Okay, कहीं रास्ते में उसको ध्यान आया कि उसकी होमवर्क की नोटबुक घर छूट गई है। He knew that if he continued walking to school at the same speed, he would be there 8 minutes before the bell. Okay, अब बच्चों यहाँ पर एक नई चीज आई है, bell, 8 minutes before the bell. Okay, तो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें बेल के बारे में थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि हमारे मन में डाउट्स ऐसा आते हैं कि यार आ, जो सपोज करो ये 20 मिनट पे पहुँच रहा है, तो सैम अगर मान लीजिए अप्रॉक्सीमेटली t equal to zero से यहाँ से चालू करता है, तो हम अगर मानते हैं कि जैसे ही वो घर पहुँचता है या स्कूल पहुँचता है तभी बेल बजती है। अगर ऐसा मैं एज्यूम करूँ कि ठीक बीस मिनट बाद बेल बज जाती है, ओके, तो अगर आप देखेंगे तो वो कभी पहले नहीं पहुँच पाएगा बेल की, क्योंकि उसने बोला है कि वो अगर एक स्पीड तो कांस्टेंट दी हुई है। तो अगले केस में होता क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। अगले केस में ये होता है कि अगर मान लीजिए ये होम है और यहाँ से सैम निकलता है स्कूल के लिए और कहीं रास्ते में मान लीजिए एक्स डिस्टेंस दूर पर उसको ये याद आता है कि मैं होमवर्क की कॉपी घर छूट गया हूँ, घर छूट गई है और वो उसको लेने जाना है, बट ऑब्वियसली इसको बोला है यूजुअल स्पीड से चलता है पर उसकी स्पीड तो वही है we speed. कि अगर वो इसको यहाँ पर एनालाइज होता है कि वो स्कूल पहुंचेगा तो आठ मिनट पहले पहुंचेगा बेल के, ओके, तो ये तो पॉसिबल नहीं है ना। अगर मैं ये मानूं कि बेल 20 मिनट पे ही बजती है तो वो एग्जैक्टली बिल्कुल बेल के टाइम पे ही पहुंचेगा। क्या आपको ये क्लियर हुआ? दैट सिंपली मीन्स कि ये बात अलग है कि वो 20 मिनट में स्कूल पहुँच रहा है और ये बात अलग है कि बेल कब बज रही है, ठीक है ना, वरना वो आठ मिनट पहले कभी बेल के नहीं पहुँच सकता, ठीक है। चलिए, तो अब हमें एक क्लैरिटी आ गई है कि वो स्कूल पहुँचना और बेल बजना दोनों में एक डिफरेंस है, ठीक है। अब थोड़ा सा क्वेश्चन को हम आ, फिर से पढ़ते हैं। He knew that if he continued walking to the school at the same speed, he would be there 8 minutes before the bell. Okay, तो हम इस क्वेश्चन की सिंप्लीफिकेशन के लिए लेट्स से यहाँ पर केस टू में ध्यान देते हैं बच्चों कि अगर मान लीजिए केस टू में सैम आगे बढ़ रहा है और सैम इसको यहाँ पर फील हुआ कि वो अगर मान लीजिए चलता रहता तो वो वहाँ पर कितने बजे पहुँचता ये नहीं दिया, बट ये दिया है कि बेल जब भी बजती उसके आठ मिनट पहले पहुँचता, आई थिंक एट मिनट्स पहले, हाँ एट मिनट पहले वो पहुँच जाता। चलिए तो लेट्स एज्यूम कि यार अगर वो मान लीजिए बेल बजती है, बेल बजने का टाइम निर्धारित कर लेते हैं, बेल अगर मान लीजिए सुबह दस बजे बजती, दस ए एम पे बजती, ओके, एज्यूमिंग रेफरेंस फ्रेम हमने फिक्स करी है कि अगर बेल दस बजे बजती है तो मैं ये मान सकता हूँ कि वो स्कूल पहुँचता सेकंड केस में, अगर पहुँचता तो, पर वो गया नहीं ना, अगर पहुँचता तो वो लगभग रीच करता आठ मिनट पहले यहाँ से। आठ मिनट पहले मतलब कितनी देर में, नौ बज के ठीक बावन मिनट पे वो वहाँ पर रीच कर जाता। क्या आपको ये वाली बात समझ में आई? 9:52 ए एम पे वो वहाँ रीच कर जाता अगर वो इसी स्पीड से चलता रहता तो, है ना, कंटिन्यूअसली, पर वो वहाँ चला नहीं, हालाँकि स्पीड कांस्टेंट ही है। चलिए अब देखेंगे ध्यान से, अब अगला स्टेटमेंट पढ़ते हैं हम, क्या बोलता है, eight minute before the bell, तो he went back home for the notebook and arrive the school ten minute after the bell. अच्छा, इस स्टेटमेंट के पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ। अब ऊपर वाला स्टेटमेंट केस और नीचे वाले केस को कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। देखिए आप नौ बज के बावन मिनट पे वो स्कूल पहुँचा और हमें दिया है कि उसको एल लेंथ कवर करने में टाइम कितना लगता है हमेशा बीस मिनट, मतलब ये निकला कितनी देर पहले होगा, बीस मिनट और पहले निकला होगा, मतलब ये टी इक्वल टू ज़ीरो पे जो इसका एक्चुअली टाइम होगा वो होगा बीस मिनट, मतलब नौ बज के thirty two minute, nine thirty two पे निकला होगा। देखिए अब हमारे सामने थोड़ी सी क्लैरिटी आई है, नाइन थर्टी टू पे वहाँ से निकला, नाइन फिफ्टी टू पे बीस मिनट पे पहुँचता है, और वो जो बीस मिनट नाइन फिफ्टी टू पे पहुँचता वो आठ मिनट पहले है बेल बजने के। क्लैरिटी आ रही है? चलिए थोड़ा सा अब स्टेटमेंट सेकंड पे आते हैं। He so he went back home for the notebook and arrived the school 10 minutes after the bell. That simply means कि यार अगर मान लीजिए वो यहाँ से, अब यहाँ से तो निकल गया नौ बज के बत्तीस मिनट पे, अब तीसरे केस में वो क्या करता है, मतलब तीसरा केस इसी का एक पार्ट है, यह आपका होम है, यह आपका स्कूल है। अब ये जो सैम है, ये सैम निकला घर से था नौ बज के बत्तीस मिनट पे, नौ बत्तीस पे निकला था, बट जैसे ये निकला ये गया, जाके इसको एनालाइज हुआ कि वो पहुंचेगा नौ बज के बावन मिनट पे, जो कि आठ मिनट पहले है, है ना, और इसकी चूंकि स्पीड कांस्टेंट है, और ये यहाँ से रिटर्न हुआ। रिटर्न होके इसने क्या करा, सॉरी, इस ये रिटर्न हुआ, रिटर्न होके वापस जब स्कूल पहुँचा तो बेल बजने के दस मिनट बाद हो चुके थे। दस minute, am I correct, ten minutes. तो आप देखिए अब ये जो रीच करा सेकंड केस में, ये कितने बजे करा होगा, दस बज के दस मिनट पे ये रीच करा होगा। बात आपको समझ में आ रही है? ठीक है, अब देखिए ये तीन केसेस आपके सामने दिए हैं। अब हम तीनों केसेस, क्वेश्चन आपको क्लियर है, हम मैं एक बार रीइटरेट कर देता हूँ कि भाई सैम निकला घर से we speed से, अगर वो जब भी निकलता है बीस मिनट में पहुँच जाता है। अब सेकंड हमें दिया था कि बेल बजती है दस बजे, ठीक है, तो आठ मिनट पहले अगर वो पहुँचता तो नौ बज के बत्तीस मिनट पे निकला होगा, तभी वो पहुँच पाएगा। और सेकंड थर्ड केस में वो रिटर्न हुआ।
रिटर्न होके रिपीट करा। अब तीनों केस में मोशन की इक्वेशन लगा देते हैं। चलिए पहले वाले केस में अगर मैं इसमें मोशन की इक्वेशन लगाऊं तो मुझे पता है अगर मान लीजिए इसको एक्स डिस्टेंस पे एनालाइज हुआ तो रिमेनिंग डिस्टेंस लेट से वाई होगी, ठीक है। तो यहाँ से x प्लस वाई की वैल्यू, ये बात तो गारंटी है कि इसकी स्पीड अगर v है तो उसको 20 मिनट पहुंचने में लगता है, तो v इंटू ट्वेंटी मिनट्स लगे लगा होगा। सारी चीज़ें हम मिनट्स में ही रहने देते हैं क्योंकि हमें फ्रैक्शंस वगैरह शायद निकालना है, ठीक है। तो x प्लस वाई को हम v इंटू ट्वेंटी लिख देते हैं। सेकेंड केस में देखेंगे x plus x plus x y है ना, तो टू एक्स इस केस में अगर देखा जाए तो two x plus x plus y चला और इतनी डिस्टेंस जब वो चला तो उसको कितना टाइम लगा होगा बताइए आप जरा। देखो आप बात को समझना, इसको यहां तक पहुंचने में दस बज के दस मिनट तक आया वो, और निकला कितने था दस बज, नौ बज के बत्तीस मिनट पे, तो बीस मिनट तो लगे ही लगे, पर साथ में नाइन फिफ्टी टू से दस बज के दस, अठारह मिनट और लगे ना, आठ मिनट पुराना वाला और दस मिनट नया वाला। दैट मीन्स ये पहुंचा होगा ट्वेंटी मिनट्स प्लस अठारह मिनट और थर्टी एट मिनट्स। ओके, तो ऊपर वाली इक्वेशन को हम इसमें पुट कर देते हैं, तो यहाँ से निकल के आ जाएगा टू एक्स की वैल्यू आ जाएगी eighteen into v, okay, x की वैल्यू आ जाएगी nine into v, got the point. तो x आ गया आपका नाइन इंटू वी, और जैसे ही x आपका नाइन इंटू वी आया, आपने आराम से आपको निकालना क्या है हम ये देख लेते हैं। Y की वैल्यू भी आप आराम से निकाल सकते हैं, y की वैल्यू भी यहाँ से आ जाएगी, okay, nine into v means eleven into v. Okay, अब आपसे पूछा क्या है, okay, if he had walked the all the way the with school is, uh, his usual speed, what fraction of the way to school had he covered till the moment he turned back? So that that means आपसे आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा है कि कौन सा फ्रैक्शन, कितना फ्रैक्शन उसने कवर कर लिया था जब उसको ये एनालाइज हुआ कि टर्न बैक होना है मुझे। एक्चुअली फ्रैक्शन निकालेंगे तो फ्रैक्शन के लिए हमें ये उसने एक्स डिस्टेंस पे एनालाइज हुआ और total distance x plus y थी, तो जो फ्रैक्शन आपसे पूछा है वो एक्चुअली में क्या है, वो है x upon x plus y. X देखते कितना है, वो है नाइन वी, और x प्लस वाई कितना है बेटा, वो है ट्वेंटी वी. तो आंसर आ जाएगा आपका nine by twenty. I hope this question is clear to you guys. Okay, that's all for today. Thank you so much.